1st January 2014, ISRO ने TSLV C-58 रोकेट के साथ Exposet सैटलाइट को लॉंज किया 1st X-ray Polarimeter सैटलाइट है ये ISRO का और इंडिया का और वर्ल्ट का 2nd Polarimeter सैटलाइट है ये Exposet मतलब X-ray Polarimeter सैटलाइट इसका फूल चौन है आज हम इस Exposet मिशन से जुए साइंटिक सैट्स को डिसकस करेंगे इसलिए एंड तक बने रहेना आप लोग इस Exposet मिशन का प्रोजेक डायक सैटलाइट है जाया कुमार एम पहले आते है एम आपजी मिशन इस मिशन का एम क्या है नक्सकत क्या है यह इंडिया का फास्ट पोलारेमिकरी मिशन है और वर्ट का सेकेंड पोलारेमिकर फैटलाइट है इस मिशन में इस दो स्टाडी करेगा ब्नमीक स्ट्रोंमिकल एक्स रेकोड फास्ट पेड़ोट का नाम है फोलेक्ष यह 8-30 किलो इलेक्तो भोल्ट तक होटॉन को स्टाड़ी करेगा I thameme काम है एक्स रेकोड स्टाड़ी का नौरिज़ और इस्टेकन पादा करने और सेकंड पेलोट का नाम है एक्सपैक्ट। ये 50 किलो इलिफ्टो भोल्ट तक स्टाड़ी करेगा एक्सपैक। और ये स्टेक्ट। स्वभी भी करेगा। अच्छा पेलोट के बाड़े में इस देर बाद में आते हैं। इस मिशन का मेंन मकसद है ब्लैक होल को स्टाडी करना, मूट्रोन स्टार को स्टाडी करना, कोस्मिक एकस्टे को स्टाडी करना, पालसार रूइंट को एन्ड नेवुला को एकस्टेप्टर को स्टाडी करना इस मिशन का मेंन मकसद है ये एक्स्पोसेट धर्टी से 7,917 किलोगीटर उपर में और्बीट में गुमेगा मतलब इसका पोजिशन है ये इस एक्स्पोसेट सेटेलाइट का माह 470 किलोग्राम का है ये इस्ट्रो यू आरेस्पी एन रामान स्पेस रिशा सेंटर ने मिलकर बनाया है इस मिशन में इस्ट्रो को करीब 30 मिलियन डॉलर मतलाब 250 करोर रूपे का खाड़ चाया है आप थोड़ा डीटेल में स्टाडी करते है और समस्ते है इसका मेइन काम नमबर वान पे है कोस्मिक X-ray को स्टाडी करना ये कोस्मिक X-ray शोर्स को स्टाडी करेगा और एंगल अप पोलाराइजेशन भी डिटर्माइन करेगा आप समस्ते हैं कोस्मीक X-ray क्या है, कोस्मीक Ray क्या होता है इस से जो पार्टिकेल धर्ति पे आते हैं लाइक आलफा, बीटा, गामा, X-ray इसी को हम कोस्मीक Ray बोलते हैं और ये X-ray को कोस्मीक X-ray बोलते हैं और अंगेलब Polarization क्या है पॉलर्याइजिंग लाइट अगर कोई री कमपॉंट में असे पास होता है तब वह कुछ एंगेल में घुं जाता है इसी को हम angular polarization बोलते हैं जो एंगेल में घुनता है इससे हम chemical composition को like wavelength frequency को study करते हैं नमबर दो पे आते हैं Newton star का magnetic field को study करना Newton star मतलब जब कोई star का death होता है तब वो black hole, Newton star और white graph में change होता है ये इसी Newton star की magnetic field को भी study करेगा ये exposed satellite नमबर फ्री पे आते हैं black hole study ये में नक्सद है इसको का black hole को study करना black hole से लेकर अभी facts कैसे बनता है इसका क्या क्या प्रोपाइटिया सब कुछ लै बाद में discuss करूँगा वीडियो पे इसलिए चैनल को subscribe कर देना भी ताकि आप लोगों को कुछ मिस्ट ना हो और नामबर फोर पे आते हैं supernova और thermal emission को study करना supernova क्या है जब star का death होता है तब वो bomb की तरह आठता है और इसका एक high energy and high temperature होता है इसी thermal temperature को study करेगा यह exposed satellite आप आते है सबसे interesting topic पे जो की है पेलोड इसका fast पेलोड का नाम है पोलिक एक्स्ट्रे पोलारिमीचार और पोलारिमीचार इंस्टुमेंट की एक्स्ट्रे यह 8 से लेका 30 फिलो इलेक्ट्रोबोल्ट साख एक्स्ट्रे को study करेगा इसे रामान वीसा कींसी की आडर आईने और यूर एस्टी और इस्ट्रो ने मिलकर बनाया है इसमें प्रपेशनल काउंटर डिटेक्टर लागा है यह प्रपेशनल काउंटर एक मिल्ट्री याड डिटेक्टर है चार्ट्स पर्टिकल को डिटेक्ट करता है और यह फर्स्ट्रे लोड एंगेल पोलारिमीचार को भी study करेगा इसका life time पाथ साल तक बनाया है नामबर दो पे आते है इस से satellite का नामबर दो पेलोट का नाम है expect ये x-ray spectroscopic and teaming है ये spectroscopic करेगा और polarization को भी study करेगा ये 15 kg इलेक्ट्रो फोल्ट तक x-ray को study कर सकता है और ये main black hole और neutron star का ही study करेगा ये second number पेलोट तो देखते हैं दोस्तों आने वाले टाइम पे ये emission कितना successful होता है और neutron ने 2024 में और किया किया नया धामाल माचाता है ये देखने वाली दाथ है आज का वीडियो तो देख लिया किस बज़े से thank you वीडियो पसंद गया तो चैनल को subscribe करके facebook पे follow कर जीचिए और एक वीडियो को लाइक भी कर देना अगर वीडियो पसंद आए और आपने अभीता का अगर Luna 26 और Luna 27 का वीडियो नहीं देखा तो description के link है और i button के भी link है जाके देख लो तो मिलते हैं एक वीडियो के तब तक के लिए बाई बाई दोस्ते